कुम्ब राशिवालो 17 जुलाई की दिन मिलेगी बहुत अच्छी खबर आपका परिवार नाचने लगेगा नमस्कार दोस्तो जय भूलेनाथ 17 जुलाई की कुम्ब राशिवाल की कुछ इंपोर्टन बाते आपका सामाने राशिवाल कैसा रहेगा कोंसे बातों का ध्यान रखना है धनर राशिवाल लव राशिवाल करियर राशिवाल और आपका स्वास्त राशिवाल कैसा रहेगा सभी बाते विस्तार पर वक इस वीड वीडियो आपको हर रोज देखने को मिले दोस्तों इन वीडियो को देखने के बाद आप आने वाली दुनों के बारे में पहले से अनुमान भी लगा सकते हैं तो चले समय ना गबाते वह जानते हैं कुम्बराशी के बारे में सबसे पहले बात करते हैं आप के लिए important बाती कैसे रहेगी उसके बारे में दोस्तो आज यदि आप अपने पूरे प्रयास करते हैं तो आपके उलजे होे मामले श्याम तक हल्ल हो सकते हैं यदि आप पैसों के मामले में किसी तनाव का सामना कर रहे हैं तो आज की दिन आपके लिए शुबब फल देने वाला है आज आपको या तो फाइदा हो सकता है या कोई ऐसा मददगार मिल सकता है जो आपको एक नई शुरुवात करने में मदद कर सकता है ओफिस और कारेकशेतर में आज दिन आपके लिए सामने रहेगा आज आप अपनी बातों को दूसरों तक पहुंचाने में सफल रहेंगे किसी बुजर्ग से मिली कोई सलाह बहुत अधिक कारगार से दोगी आपको अपना ध्यान अपने स्वास्त के और बीद देना होगा अपने बढ़ते हुए खर्चों पर आपको नियंतरन रखना होगा पैसों से जुड़ा हुआ कोई बड़ा फैसला आज की दिन बिल्कुल भी ना करेगा तो चले आप बात करते हैं आपका सामान असर अशिपल कैसा रहेगा उसके बारे में आज आत्म विश्वास और हिम्मत के बल पर आप कुछ बड़े काम कर सकते हैं आपके सहगर में कोई जरूरी फैसला लेने के लिए आपकी मदद कर सकता है हर प्रकार के तनाव को अपने से दूर रखेगा किसी भी प्रकार के समस्याओं से परेशान होने की अवशक्ता नहीं है आपको थोड़ा धहरे रखना होगा इसे सारी परस्तितियां आपके पक्ष में होती चले जाएंगी जो परस्तितियां कल तक आपको काफी मुश्किल लग रही थी वह आपको काफी आसान नजर आएगी आज मित्रों के साथ हसी मज़ाग में समय बीच सकता है कोई बड़ा फाइदा आपको हो सकता है व्यापर में भी कोई अच्छे फाइदे के योग भी बन रहे है प्रेम संबंदों में चल रहात तनाव आज की दिन खत्म होता हुआ आप अपने आखों से देखेंगे तो चले अब बात करते ही कि आपको कुन से बातों का ध्यान रखना है उसके बारे में व्यस्त दिन चर्या के बावजोद सेहत आज के दिन बहुती अच्छी रहने वाली है लेकिन इसे हमेशे अकले सच मानिक की गलती ना करेगा सेहत को हरवस्त तंद्रुस्त और जो की शक्तिशली सेहत बनाने के लिए व्यायम योगा इसको करना बहुत जरूरी है साथी साथ व्यस्त दिन चर्या के बावजोद आप अच्छा खाना खायेगा बहर की तली भुली चीज़ें को खाना बिल्कुल भी नहीं करेगा जेवर और एंटिक में निवेश फायदे मन रहेगा और सम्रुदी लेकर आएगा शाइदी लायक युवाओं का रिस्ता तै हो सकता है प्रेम एक दुसरे की परिवारिक भावनाओं को समझेंगे करियर से जुड़े फैसले खुद करे बाद में इसका लाब आपको मिलेगा आपका शिक्षन, करियर आपका, पैसा भी आपको मिलेगा इसलिए जो भी फैसला लेना है खुदी करेगा फुदी सोच समझ कर थोड़ा दिर लगे चलेगा लेकिन सोच समझ कर ही फैसला लिजेगा आज अच्छानक आप काम से चुट्टी लेने का प्ल्यान बना सकते हैं और अपने परिवार के साथ वक्त बिता सकते हैं उसको जान लेते हैं दोस्तों जो लोग बे रोजगार हैं और भहुत दिनों से रोजगार प्राप्ती के लिए अपना प्रयास कर रहे हैं उनको आज की दिन अच्छी ख़बर सुनने को मिल सकती हैं या तो अच्छा नोकरी का अपॉइनमेट लेटर मिल सकता हैं या फिर आज डियरेक्टली जॉइनिंग लेटर भी अनि कि आज की दिन ही आपको काम पर बुलाया जा सकता हैं साथी साथ जो लोग बिजनेस के लिए सोच रहे हैं और बिजनेस के लिए पैसों की कमी आ रही थी लोन के लिए ट्राय कर रही थी या फिर किसी से पैसा उधार मांगा है तो आज की दिन आपको मिल सकता है और आजी के दिन आप अपने बिजनेस को जो की शुरुआत कर सकते हैं तो चले अब बात करते हैं आपका धनर अशिपल कैसा रहेगा उसके बारे में उन लोगों के लिए यह समय अच्छा है जो शांती चाते हैं अभी अपने करियर और अपनी मा या फिर मा की तरह किसी स्तरीका खास ख्याल रखेगा कुरुशी, मिट्टी या फिर पानी से जुड़े कार्य आपको संतुष्टी और धन दोनों ही देंगे घर की मरमत और नविनिकरन या अन्य गरीलू मामले आपको व्यास्तर रखेंगे दोस्तो ऐसा प्रतित हो रहा है कि आज सबकोच आपके जीवन पर गहरी चाप छोड़ेगा काम या करियर की और आपका व्यावारी दुरुष्टी कोन आपको आर्तिक रूप से समरुद होने में मदद करता है दोस्तो आज की दिन धन और आराम भी आपके कार्ड पर लिखा है अपनी लक्ष तरफ अडिग रहीगा और अपने कर्मों को देखें क्योंकि वही आपकी नियती है तो चलिए बात करते हैं आपका करियर रश्यपल कैसा रहेगा उसके बारे में दोस्तो आज आपको लगेगा कि आपके आफिस में कुछ बाते आपको परिशान कर रही है और आपको उनके साथ काम करने में परिशानी हो रही है अगर आप इस बात पर नोकरी छोड़ने के तयार नहीं है तो आपको उनके साथ ही काम करना होगा उनके साथ एड़जेस्ट होना पड़ेगा आपको ये सोचकर संदोश करना चाहिए कि कभी समय खराब होता है तो कभी अच्छा भी होता है तो खराब समय में बिल्कुल भी ना खब रहेगा और अच्छे स्तिती में हवा में मत उड़ेगा तो चले अब बात करते हैं आपका लव रशिपल कैसा रहेगा उसके बारे में आज उस खास से मिले जिनकी वज़े से आपकी जीवन में बहार है रोमांस को ऐसे ही जावा बनाए रखने के लिए आपकी पहल अवशक है आप ऐसे लोगों के साथ रहना चाहते हैं जिनके साथ आप कमफर्टेवल रहते हैं घर की मरमत या फिर नविनिकरन भी इस समय जरूरी है आपका परिवार और आपका सोलमेट आज आपके लिए सबसे अधिक महतोपुर्ण हैं और उन्हें आपकी अवशकता भी पढ़ सकती है दोस्तो प्यार की इन पलों में आपको ऐसे महसुस होगा जैसे आपके कानों में कोई सितार बजा रहा है अपने प्राणों से भी प्यारे साथी को कोई ऐसा सर्प्राइज दे सकते हैं जो उसे पूरी उम्र याद रहेगा तो दोस्तो आखिर में बात करते हैं आपका स्वास्तराशिपल कैसा रहेगा उसके बारे में आज आप अच्छा महसुस नहीं करेंगे दुर्भग्यवश आप खुद को आलसी और हतोस्ताहित महसुस करेंगे आपको पता ही कि जिम जाना चाहिए पर उन्तो आप जाएंगे नहीं ध्यान रखें कि आप अच्छा खाएं अन्यता आपकी तबियत गिरी सी महसुस होगी आप घल से फिर से व्यायम करना शुरू कर देंगे सबसे पहले स्वास्त पर ध्यान दिजेगा अगर स्वास्त अच्छा रहेगा तो आप काम अच्छा करेंगे अगर काम अच्छा करेंगे तो आपके आर्थिक परस्तिती है वो सत्दूर बनेगी तो कुछ इस तरह से आपका जो की कुम राशीप फल्टर ने वाला है दोस्तों वीडियो सच में अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करेगा इस वीडियो को अपने दोस्तों के संक्षियर करेगा और हमारी चैनल ट्रेंडिंग राशिबल को सब्सक्राइब जरू करेगा तो दोस्तों आज की सुड़ में बस इतना ही मिलते हैं नेवरो के साथ धन्यवाद